स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम preposition का अध्ययन करेंगे। preposition क्या होता है, prepositions कितने प्रकार के होते हैं और उन्हें कहाँ पर प्रयोग करते हैं। preposition का हर एग्ज़ाम में विशेष महत्व है। कंपटीशन लेवल से लेकर के एकेडमिक और अनअकेडमिक हर जगह preposition का विशेष महत्व है। हर प्रकार के एग्ज़ाम में preposition से दो नंबर के कम से कम क्वेश्चन ज़रूर पूछते हैं, ठीक है ना। तो जानते हैं preposition क्या होता है, इसकी डिफिनीशन इसकी शुरुआत करते हैं। तो preposition वह शब्द है जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के पहले आकर उसका संबंध दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से बताता है। A preposition is a word placed before a noun or pronoun to show its relation with another noun or pronoun. जानते हैं preposition का स्थान कैसे होता है। कहते हैं preposition का प्रयोग उसके ऑब्जेक्ट से पूर्व या जहाँ तक संभव हो उसके निकट ही रखना चाहिए। ऑब्जेक्ट से पूर्व या उसके निकट रखना चाहिए। मुख्य क्रिया preposition तथा उसके प्रयोग नीचे दिए गए हैं। हम लोग आज जानेंगे use of in, इन का प्रयोग। आज हम लोग जानेंगे use of in, use of at का प्रयोग। इन का प्रयोग कहाँ पर अक्सर हम लोग कंफ्यूज रहते हैं, कहाँ पर इन का प्रयोग करना है, कहाँ पर एट का प्रयोग करना है। इन मीन्स में होता है और एट मीन्स भी में या पर होता है। तो जानते हैं एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। जैसे एग्जाम्पल हमारा लिखा हुआ है, पहला एग्जाम्पल लिखा हुआ है, पहले समझते हैं ये पहला एग्जाम्पल कहता है या पहला नियम कहता है, बड़े शहरों, बड़े नगरों, प्रांतों और देशों के नाम से पहले हमें इन का प्रयोग करना चाहिए। इसको याद करना पड़ेगा। बड़े नगरों से पहले, प्रांतों से पहले और देशों से पहले हमको इन का प्रयोग करना चाहिए। जैसे I live in Kolkata या you live in Kolkata या they live in Kolkata, they live in Lucknow. इस प्रकार से बड़े शहर हैं, बड़े नगर हैं। I live in Kanpur, I live in Allahabad, ये बड़े शहर हैं, इसके लिए हम लोग यहाँ पर इन का प्रयोग करते हैं। तो you live in Kolkata, तुम कोलकाता में रहते हो, तुम कलकत्ता में रहते हो। Kolkata is a big city, इसलिए यहाँ पर हमने इन का प्रयोग किया है। इसी प्रकार से Meerut is in Uttar Pradesh, Meerut Uttar Pradesh में है, तो मेरठ भी एक बड़ा शहर है, इसलिए यहाँ पर हमने preposition के रूप में इन का प्रयोग किया है। कोलकाता बड़ा शहर है, इसलिए preposition के रूप में हमने इन का प्रयोग किया हुआ है। दूसरा हमारा नियम कहता है महीनों के नाम या सन से पहले भी हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। महीनों के नाम और सन से पहले भी हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। जैसे he was born in January, उसका जन्म जनवरी में हुआ था। तो जनवरी क्या है, महीनों के नाम है, तो इसके पहले भी हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। He went to Russia in 1998, वह सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में रूस गया था या रूस गया। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे सन लिखा हुआ है तो सन के पहले भी हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। तीसरा नियम कहता है हमारा, कोई वस्तु अन्य स्थान या वस्तु के अंदर स्थित अवस्था में हो। फिर सुनिएगा, कोई वस्तु अन्य स्थान या वस्तु के अंदर स्थिर अवस्था में हो, वहाँ पर भी हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। जैसे the principal is in the office, principal office में है। The principal is in the office, principal office में है या प्रधानाचार्य अपने दफ्तर में है। यहाँ पर देखिए प्रिंसिपल अंदर है ऑफिस में, और ऑफिस क्या है, स्थिर चीज़ है, स्थिर अवस्था में बैठे हुए हैं, अंदर हैं, प्रिंसिपल अंदर हैं, लेकिन किस अवस्था में बैठे हुए हैं, स्थिर अवस्था, स्थिर अवस्था में बैठे हुए हैं, वहाँ पर भी हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। तो the principal is in his office, प्रधानाचार्य अपने दफ्तर में है। तो इस प्रकार से हमने जाना कि कैसे हम बड़े नगरों के लिए, प्रांतों के लिए, देशों के लिए, महीनों के नाम के लिए और ऐसी कोई चीज़ जो अंदर हो और स्थिर हो, उसके लिए भी हम लोग इन का प्रयोग करते हैं। तो स्टूडेंट्स आइए अब जानते हैं हम लोग use of at, at का प्रयोग। एट का प्रयोग कहाँ पर करते हैं। एट का हिंदी अर्थ होता है में या पर। इनसे भी संबंधित चीज़ जानते हैं। छोटे नगर तथा गांवों के नाम से पहले हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। बड़े नगरों, बड़े प्रांतों, बड़े देशों के पहले हम लोग इन का प्रयोग करते हैं, लेकिन छोटे नगर तथा छोटे गांव के लिए हम लोग या गांव के लिए हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। जैसे my brother lives at Rampur, my brother lives at Shahpur Tikri, my brother lives at Karari, my brother lives at Kaushambi. तो इस प्रकार से गांवों के लिए, छोटे शहरों के लिए या नगरों के लिए हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। My brother lives at Rampur, मेरा भाई रामपुर में रहता है। दूसरा नियम कहता है निश्चित समय से पूर्व, जैसे चार बजे, छः बजे आदि, इसके लिए भी हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। क्या? निश्चित समय से पूर्व भी हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। जैसे he came to me at six o'clock, वह मेरे पास छः बजे आया। He came to me at six o'clock, वह मेरे पास छः बजे आया, छः बजे आया। तीसरा नियम कहता है noon, sunrise, mid, mid day, mid night, day break से पूर्व भी हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। जैसे the birds fly at day break, चिड़िया दिन निकलने पर उड़ती हैं। The birds fly at day break, चिड़िया दिल निक-, दिन निकलने पर उड़ती हैं, चिड़िया दिन निकलने पर उड़ती हैं या चिड़िया सुबह होने पर उड़ती हैं। तो इस प्रकार से हमने जाना एट का प्रयोग छोटे नगरों के लिए, गांव के लिए होता है, निश्चित समय के लिए भी होता है, और noon, sunrise, mid day, mid night और डे ब्रेक से पूर्व भी हम लोग एट का प्रयोग करते हैं। तो so guys next most important prepositions का प्रयोग हम लोग नेक्स्ट की वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।